नमस्कार, मैं ईशा शर्मा स्वागत करती हूँ आपका HINDUSTAN NEWS 24 में। आइए देखते हैं आज के कुछ मुख्य समाचार।
छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर शहर से अभी अभी एक बड़ी खबर आ रही है। देश के अलग अलग राज्यों में तेज़ी से फैल रहे कोरोना वायरस ने दस्तक दे दी है। राजधानी रायपुर में कोरोना वायरस संक्रमण का पहला मामला आया है। इसकी पुष्टि रायपुर एम्स ने की है। कोरोना वायरस की एक मरीज़ की पुष्टि होने से सरकार में हड़कंप मच गया है। रिपोर्ट के पॉजिटिव आने के बाद मरीज़ को आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। एम्स डॉक्टर नितिन नागरकर ने बताया कि रायपुर के एक युवती का टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आया है, उसे आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। हालाँकि उन्होंने युवती की जानकारी उजागर नहीं करने की बात कही है। फ़िलहाल कोरोना पीड़ित युवती की जाँच चल रही है। इस प्रकार छत्तीसगढ़ में यहाँ पहला मरीज़ मिला है जो रायपुर चौबे कॉलोनी निवासी है, जो अपने परिवार के साथ लंदन से वापस घर लौटी थी, जिसका ब्लड सैंपल 18 मार्च को लिया गया। रिपोर्ट में कोरोना वायरस संक्रमण बताया गया, जिस पर कलेक्टर भारती दासन ने इसकी पुष्टि की है और अस्पताल में भर्ती करवाया है, जो अभी डॉक्टरों की निगरानी में है।
छत्तीसगढ़ से इस वक्त की बड़ी खबर निकल कर आ रही है। कोरोना वायरस को लेकर छत्तीसगढ़ शासन ने नगर पालिका क्षेत्र में 144 धारा लागू कर लोगों को सजग रहने के लिए आह्वान किया है, ताकि इस वायरस से बचा जा सके, जिसके लिए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने जनता से कोरोना वायरस से बचने और बचाव के लिए अपने संदेश में उन्होंने कहा कि आप लोग को डरने की बात नहीं है, आप खुद सजग रहें और सुरक्षित रहें ताकि इस वायरस से आप बच सकें।
प्रिय भाइयों और बहनों, जय जोहार। जैसा कि आप जानते ही हैं, पूरा विश्व इस समय कोरोना वायरस की महामारी से जूझ रहा है। छत्तीसगढ़ में भी कोरोना वायरस का एक केस पॉजिटिव पाया गया है, जिसका समुचित उपचार एम्स रायपुर में चल रहा है। पीड़ित के परिवार के सभी सदस्यों और उनके संपर्क में आने वाले सभी लोगों की पहचान कर उनको भी आइसोलेशन में रखा गया है। राज्य में कोरोना वायरस से उपचार की माकूल व्यवस्था है और इससे डरने या चिंतित होने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब हमें ज़्यादा सतर्क रहना होगा और लापरवाही से बचना होगा। एम्स में योग्य चिकित्सक पीड़ित का उपचार कर रहे हैं। देश में अभी तक अनेक कोरोना पीड़ित स्वस्थ हो चुके हैं। राज्य में विदेश यात्रा से लौटे सभी नागरिकों का स्वास्थ्य परीक्षण कर उन्हें आइसोलेशन में रखने की प्रक्रिया जारी है। मैं फिर से अपनी बात दोहराता हूँ, आपकी जानकारी में अगर ऐसा कोई व्यक्ति है जो विदेश यात्रा से लौटा है और उनके स्वास्थ्य विभाग को रिपोर्ट नहीं किया है तो इसकी सूचना तत्काल टोल फ्री नंबर 104 पर दें। लोगों को यह समझना होगा कि जानकारी छुपाने से कोरोना वायरस से बचाव नहीं हो सकेगा, अपितु जानकारी देने और सही उपचार लेने से ही बचाव संभव है। बच्चों और बुजुर्गों को विशेष सावधानी रखने की आवश्यकता है। मेरा राज्य के नागरिकों से आग्रह है, बहुत आवश्यक होने पर ही अपने घर से बाहर निकलें। लोगों को सावधानी और सुरक्षा के लिए मैंने स्वयं अपने सभी कार्यक्रम और समारोह रद्द कर दिए हैं। राज्य में school, college, cinema hall, mall और भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर लोगों को इकट्ठा होने पर रोक लगा दी गई है। मैं बार बार आपको यह आश्वासन देता हूं कि आपको चिंतित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं आपका मुख्यमंत्री, राज्य सरकार और उसका पूरा महकमा पूरी तरह से मुस्तैद है और हमने इस वायरस से बचाव और उपचार की पूरी तैयारियां कर रखी है। आवश्यकता है तो बस आपके सहयोग की। हमने राज्य में कोरोना वायरस से बचाव और उपचार की सही जानकारी देने के लिए एक इमरजेंसी कम्युनिकेशन टीम बनाई है, जो आपको सतत रूप से सही सूचना देने का काम करेगी और भ्रामक खबरों के प्रचार को रोकेगी। मैं कोरोना उपचार के लिए लगातार काम कर रहे स्वास्थ्य विभाग के सभी चिकित्सकों और चिकित्सीय स्टाफ का तहे दिल से आभारी हूँ। पूरा राज्य उनके समर्पण भाव की सराहना करता है। मैंने यह निर्णय लिया है कि कोरोना के उपचार में लगे स्वास्थ्य विभाग के अमले को विशेष भत्ता अतिरिक्त प्रदान किया जाएगा। राज्य सरकार ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए राजधानी रायपुर सहित सभी नगर निगम क्षेत्रों में धारा 144 लगा दी है। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को एक स्थान पर ज़्यादा संख्या में एकत्रित होने से रोकना है, जिससे कोरोना वायरस के प्रसार को रोका जा सके। मुझे पूरा विश्वास है कि छत्तीसगढ़ की जनता इस संकट की घड़ी में राज्य सरकार का और एक दूसरे का भी सहयोग करेगी, ताकि हम इस कोरोना वायरस के फैलाव को रोक सकें। आप सबके सहयोग की अपेक्षा है। धन्यवाद।